नमस्ते, welcome to DICS. I am Abhinav Shah, I am welcoming you to YouTube platform. आज हम एक इंटरेस्टिंग टॉपिक के बारे में बात करने जा रहे हैं। आज का जो टॉपिक है वो ये है कि गुजरात गवर्नमेंट ने और साथ में दूसरे तेलंगाना जैसे गवर्नमेंट ने भी एक पर्टिकुलर ट्री का प्लांटेशन जो है वो बैन कर दिया है। अब वो ट्री कौन सा है? Yes, right, Conocarpus tree. Conocarpus tree जो है उसका प्लांटेशन हर एक जगह पे गवर्नमेंट ने बैन कर दिया है क्योंकि उसकी कुछ कुछ एडवर्स इफेक्ट्स थी। अब वो क्या इफेक्ट्स थी, क्यों बैन करना पड़ा, Conocarpus ट्री कहां से आया है, उन सभी चीजों के बारे में आज के वीडियो में हम चर्चा करेंगे। ठीक है, चलिए शुरू करते हैं कि पहले हम बेसिक्स देखेंगे कि Conocarpus ट्री है क्या, कहां से वो आ रहा है और उसकी जो पॉसिबल इंपैक्ट है वो क्या होती है। सबसे पहले हम देखेंगे कि Conocarpus ट्री है क्या exactly. Conocarpus tree is a exotic tree. कौन सा है ये? एग्जॉटिक ट्री है और वो मैंग्रोव स्पीसीज का है। अब आपको प्रश्न ये होगा कि एग्जॉटिक क्या होता है। एग्जॉटिक ट्री वो होता है कि जो नॉन नेटिव है। क्या है वो? नॉन नेटिव है। इसका ट्रांसलेशन, सादा ट्रांसलेशन ये होता है कि ये भारत और गुजरात की लैंड के लिए नेटिव नहीं है, हमारे वहां नेचुरली पाया नहीं जाता। अगर वो नेचुरली पाया नहीं जाता तो फिर वो यहां पे आया कैसे? तो उसका ये मतलब हुआ कि कोई फोर्स से यहां पे लाया गया होगा, जैसे कि मैन मेड फोर्सेस। क्या हो सकता है? मैन मेड फोर्सेस की वजह से यहां पे लाया गया है। साथ में ये कौन सा स्पीसीज है? मैंग्रोव का एक सब स्पीसीज है। अब आपको वहां पे प्रश्न होगा कि भारत के अंदर मैंग्रोव्स तो है, सीधी बात है, यस एब्सोल्युटली। भारत का जो हमारा कोस्ट लाइन है वहां पे हर एक जगह पे आपको मैंग्रोव्स मिल जाते हैं, बट हमारे जो मैंग्रोव्स मिल जाते हैं वो Conocarpus नहीं होते। अगर हम बात करने जाए तो दो मेजर मैंग्रोव्स मिल जाते हैं हमारे वहां पे। एक मेजर मैंग्रोव मिल जाता है जिसका नाम है राइजोफोरा और दूसरा मैंग्रोव मिल जाता है जिसका नाम है Avicennia marina. Avicennia marina and Rhizophora, ये दो जो मेजर स्पीसीज है वो हमारे वहां मिल जाते हैं, बट Conocarpus नेचुरली हमारे वहां नहीं मिलता। अब ये जो Conocarpus ट्री जो है उसकी एक खास बात क्या है कि it is a evergreen species. ये क्या है? एवरग्रीन स्पीसीज है। That means it never sheds leaves in particular season. कोई एक सीजन के अंदर ये अपने पूरे पूरे पत्ते नहीं झड़ने देगा। इसके पत्ते कैसा होगा कि डेथ होगी, डेफिनेटली डेथ होगी, बट वो एज के हिसाब से होगी, पानी या वाटर लॉसेस की वजह से नहीं होगी या समर के सीजन के अंदर नहीं होगी। तो उसको हम कहते हैं एवरग्रीन, क्योंकि उसके ऊपर आपको 24/7 365 डेज पत्ते देखने मिलते हैं। So that's why we call it evergreen species. अब एवरग्रीन तो है, है बट वो कैसा होता है? डार्क ग्रीन और थोड़ा कुछ शाइनी रहता है। That's it. उसमें कुछ आपको बहुत ज्यादा बात करने की जरूरत नहीं है। जो मेन चीज है ये ऐसा है कि it is a fast growing species. Scene क्या है इसका? फास्ट ग्रोइंग स्पीसीज है, उसका डेवलपमेंट बहुत ही फास्ट दिखेगा आपको।
विद इन फ्यू ईयर्स ये अपनी मेच्योरिटी पे पहुँच जाता है, बहुत ही बड़ी हाइट पे पहुँच जाता है, और वो हाइट की वजह से फिर आगे दिक्कतें होनी चालू हो जाती है। वो भी हम लेटर पार्ट में देखेंगे। ये क्या है? It is a very adaptive. Very adaptive मतलब क्या कि बहुत ही जल्दी से एक्लिमेटाइज हो जाते हैं। जैसे कि आप घर से जाएँगे हॉस्टल, और हॉस्टल में जाके पहले ही दिन से आपको घर जैसा लगना चालू हुआ, मतलब क्या हुआ कि आप अडेप्टिव हो। अगर आप एक महीने तक आपको वहाँ पे मजा नहीं आ रहा, मतलब आप कैसे हो? नॉन अडेप्टिव हो, आपको वहाँ पे सेट हो ही नहीं पाए, एक्लिमेटाइज नहीं हो पाए। एक्लिमेटाइज वर्ड जो है लोग लद्दाख के लिए ज्यादा यूज करते हैं कि हाँ लद्दाख हो गए, एक दो दिन के लिए एक्लिमेटाइज हुए, तो एक्लिमेटाइज कुछ नहीं है, वो क्या है? अडॉप्शन है। तो ये जो ट्री एज सच हमारा नेटिव है, ये नहीं है, हमारे लिए तो एक्सॉटिक है, बट हमारी लैंड, हमारे क्लाइमेट, क्या क्या चीज है हमारी लैंड, हमारे क्लाइमेट, उसके साथ वो बहुत ही बढ़िया तरीके से एक्लिमेटाइज हो जाता है, अडेप्ट हो जाता है, और that's why it grows very fast. ये क्या होता है? बहुत ही फास्ट ग्रो कर लेता है। And surprising thing is that कि वो फर्टाइल लैंड में तो ग्रो करेगा करेगा, बट उसके साथ साथ कोई ऐसी लैंड है जहाँ पे सैलिनिटी बहुत ज्यादा है, फॉर एन एग्जाम्पल कच्छ, तो सैलिनिटी अगर बहुत ज्यादा है तो वहाँ पे भी वो ग्रो कर लेता है। सो that mean कि वो हमारे सिटीज में भी ग्रो करेगा, वो डेजर्टिक कंडीशन में भी ग्रो कर सकता है, वो सलाइन कंडीशन में भी ग्रो कर सकता है। तो हर एक जगह पे अगर उसने ग्रो करना चालू कर दिया तो फिर हमारी जो ओरिजिनल नेटिव जितने स्पीसीज हैं उनका क्या होगा? डेफिनेटली उनके ऊपर खतरा मंडराएगा। So that's why Gujarat government ने डिसाइड किया है कि हम क्या करेंगे, उसको लिमिट कर देंगे। अब पहले हम देखते हैं कि ये जो है कहाँ से बिलोंग करता है। तो ये बिलोंग करता है north and south of America as well as some part of Africa. आप समझिए कि अमेरिका है, लैटिन अमेरिका है, वहाँ से वो बिलोंग करता है, अफ्रीका से बिलोंग करता है, और अभी पाया कहाँ जा रहा है? इंडिया में पाया जा रहा है। तो वो वहाँ का नेटिव है, हमारा नेटिव नहीं है। हमारे नेटिव कौन सा है? कमेंट में बताइए मुझे, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए कि आपको उसका फोटो दिख रहा है। ये क्या है? एक अच्छी सी स्ट्रिप प्लांटिंग हुई है उसकी। अब आप देखिए कि कितना बढ़िया तरीके से दिख रहा है। ब्यूटिफिकेशन के लिए काम में आता है। सबसे ज्यादा हमने क्या करना चालू किया यहाँ पे? ब्यूटिफिकेशन। अब वो रोड्स हो, गार्डन हो, हर एक जगह पे इसका ब्यूटिफिकेशन के लिए यूज करते हैं। और इसको शेप के अंदर बहुत ही अच्छे तरीके से आप ट्रिम कर सकते हो। आपको ऐसा है कि आधे से ट्रिम कर देना है, आधे से बढ़िया तरीके से ट्रिम कीजिए, सीधा ट्रिम कर देना है लाइक this, आप उस तरह से भी कर सकते हो। सो दैट्स वाई मल्टीपल जो एजेंसीज हमारी है, पब्लिक एजेंसीज, वो उसके लिए यूज करना चालू कर दिया। अब इंडिया के अंदर हम बात करें तो इंडिया में कहां कहां पे वो मेजरली ग्रो होते हैं, तो लैंडस्केपिंग के लिए ग्रो होते हैं, ब्यूटिफिकेशन जिसको हम कहते हैं। रोड के बीच में मीडियन के अंदर अगर आप देखोगे तो रोड के डिवाइडर के बीच में भी ये ग्रो करना चालू कर देते हैं। लाइट बैरियर बनेंगे ये। क्या बनेंगे? लाइट बैरियर बनेंगे। अलोंग द रोड्स, रोड्स के जो मार्जिन होते हैं वहां पे भी हम ग्रो कर सकते हैं, वो भी एक ब्यूटीफाई करता है। और साथ साथ में पब्लिक गार्डन के लिए स्ट्रिप प्लांटिंग के लिए भी यूज होते हैं। गुजरात के अंदर हम बात करें तो गुजरात में मेजरली अलोंग द वॉकवेज वो ज्यादा प्लांट होने चालू हुए। वॉकवेज का एग्जांपल आपको बढ़िया कहां से दिख रहा है? सूरत में दिख रहा है। साथ साथ में अहमदाबाद के अंदर जो है बना रिवर फ्रंट। क्या बना? River front. रिवर फ्रंट पे भी Conocarpus ट्री की थोड़ी कुछ प्रेजेंस आपको दिख जाएगी, हालांकि अभी तो बंद कर दिया है। सो, इस तरह की जो प्रेजेंस है वो दिख जाएगी। अब ये प्रेजेंस क्यों दिख रही है? क्योंकि शेप्स के अंदर हम कट कर सकते हैं। एज I said कि अगर रोड साइड में आपने बहुत ही बढ़िया तरीके से शेप से कट किया है, सो दैट मींस ब्यूटिफिकेशन हो जाएगा, सेल्फी वगैरह आप खींचोगे, है कि नहीं? बट आपको पता है इसका ओरिजिनल यूज क्या था? ओरिजिनल यूज ऐसा था कि अरेबियन पेनिनसुला के अंदर जहां पे पूरा पूरा डेजर्ट है, वहां पे हकीकत में जब ये डेजर्ट के अंदर स्टोम आता है, डस्ट का स्टोम आता है, उसको रोकने के लिए ट्रीज का यूज किया जाता था। डेजर्ट स्टोम को रोकने के लिए ट्रीज का यूज किया जाता था। आप देखिए कि लगाया कहां जाएगा, ऑब्वियस बात है डेजर्ट के मार्जिन्स पे। अब डेजर्ट के मार्जिन्स पे लगाया जा रहा है, दैट मीन्स कि डेजर्ट के आसपास सॉल्टी सॉइल होगी, थोड़ी कुछ नॉन, अ, हाइड्रेटेड सॉइल होगी, तो वहां सभी जगह पे ये ग्रो कर लेता है। तो डेजर्टिफिकेशन के लिए रोकने के लिए इसका यूज हो रहा था और अब हो रहा है ब्यूटिफिकेशन के लिए। So there where the problem lies. तो ये प्रॉब्लम को गुजरात गवर्नमेंट ने आइडेंटिफाई किया और आइडेंटिफाई करने के साथ साथ सीधा ही डिसीजन ले लिया कि हम उसको ग्रो नहीं करेंगे। देखते हैं रीजंस क्या क्या है। सबसे पहला रीजन ऐसा है कि it absorbs more water from the soil. दूसरे जितने भी स्पीसीज है उसके कंपेयर में ये ज्यादा सॉइल के अंदर से पानी को एब्जॉर्ब करता है। अब आप याद करिए ग्रोथ कैसा था इसका, बहुत ही बढ़िया। तो अगर ग्रोथ अच्छा है तो उसको खाना पीना भी अच्छा चाहिए, सॉइल के अंदर से न्यूट्रिएंट्स भी अच्छा चाहिए, सॉइल के अंदर से पानी भी अच्छा चाहिए। तो हमारा जो वाटर लेवल है वो थोड़ा थोड़ा रिसीड करेगा, हमारा जो सॉइल मॉइस्चर है उसका भी आपको लॉस देखने मिलेगा, और उसकी सीधी इंपैक्ट किस पे आएगी? आजू बाजू के पेड़ पौधे पे। आजू बाजू के जो पेड़ पौधे हैं उसको फिर जाके खाना पीना फूड वो सारी कुछ चीजें कम मिलेगी, सो वहां पे ये हर्ट करता है। दूसरा ऐसा है कि it grows very deep into the ground. इसके जो रूट्स है वो बहुत ही ज्यादा पेनिट्रेट कर लेते हैं डेप्थ पे, डेप्थ पे। अगर ऐसा पेनिट्रेशन उसका हुआ डेप्थ पे तो हमारी कम्युनिकेशन केबल्स, आप देखते हैं ना जितने भी हमारे लैंडलाइन वगैरह होते हैं, जितने इंटरनेट केबल्स होते हैं, मोस्टली वो जमीन के अंदर से जाते हैं, तो उसको वो डैमेज करते हैं। साथ में ड्रेनेज लाइन, जो गटर लाइन हम कहते हैं, गटर लाइन को भी वो तोड़ सकते हैं, और हमारी जो ड्रिंकिंग वाटर पाइपलाइन है उसको भी ये डैमेज करते हैं। तो इस तरह से पब्लिक इंफ्रास्ट्रक्चर को डैमेज करना चालू किया तो कोई गवर्नमेंट थोड़ी अलाउ करेगी, सीधी बात है। तो इस वजह से गवर्नमेंट ने बैन किया। और फिर पब्लिक हेल्थ का कंसर्न भी बना था। यू विल बी सरप्राइज कि पब्लिक हेल्थ कंसर्न कैसा बना, क्योंकि इसका जो फ्लावरिंग सीजन है वो विंटर के आसपास रहता है। विंटर के बाद वाला जो सीजन होता है वो सीजन चेंज वाला भी होता है। तो सीजन चेंज के साथ साथ जब इसका फ्लावरिंग होगा तो पोलन्स बाहर निकलेंगे।
हवा के थ्रू जैसे पोलन्स बाहर निकलेंगे, लोगों में स्नीजिंग, कफिंग, थ्रोट इन्फेक्शन और इवन अस्थमा जैसी बीमारियों जो है उसके अंदर सीवियरिटी देखने मिली, उसमें बढ़ोतरी भी देखने मिली। सो दैट्स वाई गवर्नमेंट ने ऐसा डिसीजन लिया कि अगर ये बड़ा पब्लिक हेल्थ कंसर्न बना है, so we need to be careful about it, तो अब से हम उसको ग्रो करना बंद कर देंगे। These were the main three reason behind banning the growth और banning the plantation of Conocarpus tree. I hope आपके डाउट्स जो है यहां से क्लियर हो गए होंगे। अब एक मेरी रिक्वेस्ट है आपको कि एक हम समझदार नागरिक बने, एक हम जागृत नागरिक बने और जो भी नर्सरी वगैरह Conocarpus ट्री का ग्रोथ कर रहे हैं या तो फिर सेलिंग कर रहे हैं या तो फिर प्लांटेशन कर रहे हैं, तो एक समझदार नागरिक बन के उनको मना कीजिए। सावधान रहिए, सतर्क रहिए। धन्यवाद।